बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है दोस्तों, तो आप लोग रिवीजन कीजिए इतिहास का। पहली क्लास है प्राचीन इतिहास से संबंधित। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित क्वेश्चन को यहाँ पे देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, निम्नलिखित में से किस युग में तांबे का पहली बार उपयोग किया गया था? आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ताम्र पाषाण युग। इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा दोस्तों। ताम्र पाषाण युग नवपाषाण युग के बाद शुरू होता है। यह लगभग 2000 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व के आसपास कांस्य युग का ही एक भाग माना जाता है। इस काल में मनुष्य पत्थर के औजारों के साथ साथ तांबे के औजार भी उपयोग करने लग गया था। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी राइट जवाब बनेगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, हड़प्पा के एक बंदरगाह का नाम लिखिए। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लोथल। लोथल हड़प्पा कालीन बंदरगाह स्थित है। यह भारत के गुजरात राज्य में भग भोगवा नदी के तट पर स्थित है दोस्तों। और इसकी खोज सन 1955 से 60 में रंगनाथ राव द्वारा की गई थी। लोथल को मिनी हड़प्पा के नाम से भी जाना जाता है। लोथल के पूर्वी भाग में 223 मीटर लंबा, 23 मीटर चौड़ा, 38 मीटर गहरा गोदीवाड़ा बंदरगाह के साक्ष्य मिले हैं। तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, हड़प्पा सभ्यता के दौरान डांसिंग गर्ल नर्तकी की कांस्य प्रतिमा बनाने के लिए तकनीकी का प्रयोग किया गया था। तो किस तकनीकी का प्रयोग किया गया था आपको बताना है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मोम लोपी ढलाई कास्टिंग। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर है, छठी पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व में तुर्की के लोगों ने सिंधु के पूर्व में लोगों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली भाषा को कहा था। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी हिंदवी। पांचवी छठी शताब्दी ईसा पूर्व में तुर्की लोगों ने सिंधु के पूर्व में लोगों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली भाषा को हिंदवी कहा था। तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव है यहाँ पर, हड़प्पा संस्कृत की मुहर और टेराकोटा कला पर निम्नलिखित में से किस जानवर को दर्शाया नहीं गया था? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी गाय। इसका सही जवाब हो जाएगा। हड़प्पा संस्कृति की मुहर और टेराकोटा कला पर गाय को नहीं दर्शाया गया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हड़प्पा काल का इनमें से कौन सा नगर तीन भागों में विभाजित था? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा धौलावीरा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी की सभ्यता से संबंधित स्थल नहीं है दोस्तों? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन डी लोथल, इसका सही जवाब हो जाएगा।
माफ कीजिएगा, यहाँ पे राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी पाटलिपुत्र, इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट है। क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, मोहनजोदड़ो शब्द का अर्थ क्या है इनमें से? तो राइट आंसर हो जाएगा option B mount of the dead. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य है आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए सिंधु लोग कपास का उत्पादन करने वाले पहले थे। तो आप लोग रिवीजन करते रहिए बहुत ही कम समय में। क्वेश्चन नंबर टेन है यहाँ पे, हड़प्पा सभ्यता के लिए के एक हिस्से लोथल की खुदाई की खोज किसने की थी? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा option C S R Rao, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है दोस्तों, सिंधु सभ्यता में घोड़े की अस्थियों का अवशेष कहाँ मिला है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सुरकोटदा, इसका सही जवाब बनेगा। क्वेश्चन नंबर अगला है वैदिक सभ्यता से संबंधित क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, उपनयन समारोह से क्या तात्पर्य है आपको बताना है दोस्तों। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या बनेगा? तो राइट जवाब बनेगा बच्चों को पवित्र जनेऊ धारण कराया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, सत्यमेव जयते महावाक्य कहाँ से उद्घृत है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मुंडकोपनिषद से है। सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है दोस्तों। इसी उपनिषद में यज्ञ की तुलना टूटी नाव से की गई है। मुंडकोपनिषद अथर्ववेद से संबंधित है। सत्यमेव जयते भारत का आदर्श वाक्य है। सत्यमेव जयते उत्तर प्रदेश के वाराणसी स्थित सारनाथ में 250 ईसा पूर्व मौर्य सम्राट अशोक द्वारा बनाए गए सिंह स्तंभ के शिखर पर अंकित है। इसका अर्थ है सत्य की सदैव विजय होती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है दोस्तों, वेदों के गद्य प्रकरण क्या कहलाते हैं? तो वेदों के गद्य प्रकरण ब्राह्मण कहलाते हैं। ऑप्शन बी राइट जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान के सिद्धांत पर बल देता है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा उपनिषद। उपनिषद हिंदू धर्म का महत्वपूर्ण श्रुति ग्रंथ है। ये वैदिक वांग्मय के अभिन्न भाग हैं। इसमें परमेश्वर, परमात्मा, ब्रह्मा और आत्मा के स्वभाव और संबंध का बहुत ही दार्शनिक और ज्ञानपूर्ण वर्णन किया गया है। दुनिया के कई दार्शनिक उपनिषद को सबसे अच्छा ज्ञानकोश मानते हैं। ये संस्कृत से जुड़े हैं। सत्रहवीं सदी में दारा शिकोह ने उपनिषदों का फारसी अनुवाद सिर्रे अकबर नाम से किया था। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, ऋग्वेद में निम्नलिखित में से किस देवता की सर्वाधिक महत्ता का वर्णन है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा इंद्र। ऋग्वेद प्राचीन वेद है जिसमें दस मंडल, एक हजार अट्ठाईस सूक्त हैं, दस हजार पाँच सौ अस्सी ऋचाएं हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, प्राचीन वेद कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऋग्वेद आर्यों का सबसे प्राचीन ग्रंथ है। ऑप्शन ए सही जवाब बनेगा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 है, निम्नलिखित में से किस भारतीय पुरातन ग्रंथ में अपराध और अपराधी का जिक्र आता है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 19 है, शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण के ब्राह्मण मूल पाठ हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, यजुर्वेद के ब्राह्मण मूल पाठ हैं। तो ऑप्शन डी राइट आंसर बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 है, ऋग्वेद में निहित गायत्री मंत्र किस देवता को समर्पित करता है? समर्पित है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सावित्री। ऋग्वेद के तीसरे मंडल में निहित गायत्री मंत्र सावित्री देवता को समर्पित है और इस मंडल की रचना विश्वामित्र ने की थी। और ऋग्वेद में कुल 10 मंडल हैं दोस्तों। ऋग्वेद के 2 से 7 तक के मंडल सबसे पुराने माने जाते हैं। जब सूर्य चमकने लगता है तब उसे सविता कहा जाता है। यह आकाश का देवता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 21 है, सर्वाधिक प्राचीन पुराण कौन सा है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, मत्स्य पुराण। भारतीय ऐतिहासिक कथाओं का सबसे अच्छा क्रमबद्ध विवरण पुराणों में मिलता है और इनकी संख्या 18 है। पुराणों का शाब्दिक अर्थ है प्राचीन आख्यान एवं इसका संकलन महर्षि वेदव्यास ने किया है, जिनमें से 5 मत्स्य, वायु, विष्णु, ब्रह्मा, भागवत पुराण सबसे प्रमुख है। पुराणों में मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन एवं प्रामाणिक है। पुराण संभवतः तीसरी या चौथी सदी में लिखे गए थे। क्वेश्चन नंबर अगला है 22 है, निम्न में से कौन सा उपवेद नहीं है? तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, योग वेद। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 है, वैदिक देवता इंद्र किसके देवता हैं? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, वर्षा व चक्रवात के। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है 24, महाजनपद काल से संबंधित 24 क्वेश्चन, राजा बिंबिसार के दरबार में उस प्रसिद्ध चिकित्सक का क्या नाम है जो भगवान बुद्ध के निजी चिकित्सक थे? महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, जीवक इसका सही जवाब है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 25 है, जैन एवं बौद्ध धर्म से संबंधित 25 क्वेश्चन, जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण मौलिक सिद्धांत है, इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अहिंसा। अहिंसा जैन धर्म के 5 सिद्धांतों में सबसे मौलिक है। भगवान महावीर ने भी अहिंसा को प्रमुख स्थान दिया है, अहिंसा परमो धर्म। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, गौतम बुद्ध को ज्ञान किस नदी के तट पर प्राप्त हुआ था दोस्तों? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा option D, Niranjana. Question number 27, Gautam Buddha ने सारनाथ में पहला, अपना पहला उपदेश में दिया था। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, धम्म चक्र प्रवर्तन मुद्रा। ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 28 है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रथम बौद्ध संगीत का आयोजन किया गया था? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, राजगीर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जैन और बौद्ध ग्रंथों में कितने महाजनपदों का उल्लेख किया गया था? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी 16। क्वेश्चन नंबर 30 है दोस्तों, भगवान बुद्ध की 200 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। तो राइट आंसर हो जाएगा कुशीनगर में, ऑप्शन ए सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर 31 है, बुद्ध को महापरिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुआ था? तो राइट जवाब बनेगा कुशीनगर में। गौतम बुद्ध बौद्ध धर्म के प्रवर्तक थे। इनके जीवन में घटित घटनाओं से संबंधित स्थल हैं दोस्तों। जन्म लुम्बिनी में हुआ था, नेपाल पाँच ईसा पूर्व में दोस्तों, ध्यान रखिएगा। गृह त्याग को महाभिनिष्क्रमण कहा गया था 534 ईसा पूर्व में। ज्ञान प्राप्त हुआ था बोध गया बिहार में दोस्तों। और मृत्यु जो हुई थी उस घटना को महापरिनिर्वाण कहा जाता है। और कहाँ हुई थी? कुशीनगर चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32 है, किस स्मारक से गौतम बुद्ध ने दुनिया के लिए बौद्ध धर्म के अपने दिव्य ज्ञान का प्रचार किया था? तो राइट आंसर बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महाबोधि मंदिर समूह। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33 है, गौतम बुद्ध ने, यहाँ पे आपको फिल करना है, में धम्मचक्र, धम्म चक्र पवर्तन सूत्र, धर्म चक्र परिवर्तन सूत्र का उपदेश दिया। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी सारनाथ में दिया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 34 है, उस स्थान का नाम बताइए जहां बौद्धों की मान्यता के अनुसार गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के बाद परिनिर्वाण प्राप्त किया। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी कुशीनगर, इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 35 है, पाली में बौद्ध ग्रंथों को आमतौर पर त्रिपिटक यानी त्रिफोल्ड बास्केट कहा जाता है, इनमें से कौन सा त्रिपिटकों में से नहीं है आपको बताना है। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी उपसाका पिटक। क्वेश्चन नंबर 36 है दोस्तों, त्रिपिटक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी बौद्धों से संबंधित है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 37, ज्ञान प्राप्त करने के बाद गौतम को किस रूप में जाना जाने लगा? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा बुद्ध के नाम से। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38 है, बोध गया एक महत्वपूर्ण बौद्ध तीर्थ केंद्र क्यों है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी क्योंकि गौतम बुद्ध ने यहाँ ज्ञान प्राप्त किया था।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39 है, बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी सारनाथ में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40 है, बौद्धों के लिए उत्तर प्रदेश में स्थित सारनाथ क्यों महत्वपूर्ण है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन डी, ज्ञान प्राप्त करने के बाद भगवान बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश दिया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 41 है दोस्तों, मनुष्य जीवन का सर्वोत्तम ध्येय है कैवल्य, जिसका अर्थ है, तो आपको बताना है, तो कैवल्य का अर्थ होता है दोस्तों इच्छाओं पर विजय प्राप्त करना होता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, इच्छाओं पर विजय प्राप्त करना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42 है, 24वें जैन तीर्थंकर या अंतिम तीर्थंकर थे, तो इनमें से कौन से थे? तो राइट आंसर हो जाएगा option C Mahavir. Question number 43 है दोस्तों, पहले जैन तीर्थंकर कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऋषभ। ऋषभदेव जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे। जैन धर्म में कुल 24 तीर्थंकर हुए हैं, जिनमें पहले ऋषभदेव, दूसरे अजितनाथ, 22वें अरिष्टनेमि, 23वें पार्श्वनाथ और 24वें महावीर थे दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 44, जैन धर्म में तीन रत्न दिए जाते हैं और उन्हें निर्वाण का मार्ग कहा जाता है, वे क्या हैं? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, सही विश्वास, सही ज्ञान और सही आचरण। क्वेश्चन नंबर 45 है, मौर्य एवं मौर्योत्तर साम्राज्य से संबंधित। क्वेश्चन नंबर 45, निम्नलिखित में से कौन सा वह व्यक्ति है जिसका नाम देवा नामप्रिय प्रियदर्शी भी था? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, मौर्य सम्राट अशोक। मौर्य सम्राट अशोक को देवा नामप्रिय प्रियदर्शी भी कहा जाता है। यह बौद्ध धर्म के सबसे प्रतापी राजा थे। उनका शासनकाल 273 ईसा पूर्व से 232 ईसा पूर्व तक था दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46 है, राजा कनिष्क के शासनकाल के दौरान दरबारी चिकित्सक का नाम बताइए। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा चरक। इसका सही जवाब बनेगा चरक कुषाण राजा कनिष्क के दरबारी चिकित्सक थे। वे आयुर्वेद के प्रख्यात विद्वान तथा कनिष्क के राजवैद्य थे। क्वेश्चन नंबर अगला है 47, नगरपालिका प्रशासन की एक विस्तृत प्रणाली की स्थापना के लिए निम्न में से सबसे प्रसिद्ध राजा का नाम बताइए। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48 है, कनिष्क के शासनकाल के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी बौद्ध संगीत आयोजित की गई थी? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी चौथी।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49 है दोस्तों, मौर्यकालीन भारत के विवरण वाली इंडिका के लेखक थे, तो इनमें से कौन थे? तो राइट आंसर बनेगा मेगास्थनीज, इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 50 है, चरक संहिता संबंधित है, किससे संबंधित है? तो चरक एक प्रसिद्ध आयुर्वेद के विद्वान थे जो कनिष्क कुषाण वंश के राजदरबार में रहते थे। इनकी प्रसिद्ध रचना चरक संहिता है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, चिकित्सा से संबंधित है दोस्तों। तो दोस्तों ये रहे हिंदी की व्यवस्था मुख्य रूप से किस पर निर्भर थी, आपको बताना है दोस्तों। ऑप्शन ए दिया गया है कृषि अर्थव्यवस्था पर, ऑप्शन बी है व्यापार आधारित अर्थव्यवस्था, ऑप्शन सी है उद्योग आधारित अर्थव्यवस्था, ऑप्शन डी है युद्ध आधारित अर्थव्यवस्था। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस क्वेश्चन का सही जवाब देना है। तो सही जवाब हो जाएगा मौर्य अर्थव्यवस्था मुख्य रूप से कृषि अर्थव्यवस्था पर आधारित थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52 है, अशोक के प्रधान शिलालेखों में सबसे बड़ा शिलालेख है, इनमें से कौन सा है? आपको सही जवाब का चयन करना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी तेरहवां। तेरहवां शिलालेख सबसे बड़ा है, जिसमें अशोक के शासन के आठवें वर्ष होने वाले कलिंग युद्ध का वर्णन मिलता है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 53 है, अशोक के आक्रमण के दौरान कलिंग पूर्वी प्रांत की राजधानी कौन सी थी? आपको बताना है। इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या बनेगा? तो सही जवाब बनेगा दोस्तों ऑप्शन डी तोशाली। अशोक के आक्रमण के दौरान कलिंग पूर्वी प्रांत की राजधानी तोशाली थी। अशोक ने अपने राज्याभिषेक के आठ वर्ष बाद अर्थात नौवें वर्ष दो, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में, ध्यान रखिएगा दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग की विजय की, इसका उल्लेख उसके तेरहवें शिलालेख में मिलता है। इसी युद्ध के बाद अशोक ने धम्म विजय की नीति अपनाई। ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर 54 है, देवनाम प्रिय नाम किसे दिया गया था? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन बी राइट जवाब बनेगा इस क्वेश्चन का। अशोक को उसके अभिलेखों में सामान्यतः देवनाम प्रिय संबोधित किया गया है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 55 है, निम्नलिखित किनके बीच तक्षशिला स्थित था? तो यहाँ पर दोस्तों आपको राइट आंसर का चयन करना, तो राइट आंसर हो जाएगा सिंधु और झेलम, इसका सही जवाब बनेगा। तक्षशिला शहर सिंधु तथा झेलम नदी के बीच स्थित है। तक्षशिला पाकिस्तान के रावलपिंडी जिले में स्थित है। तक्षशिला प्राचीन काल में गांधार राज्य की राजधानी थी। रामायण के अनुसार भारत ने, भरत ने अपने पुत्र तक्ष के नाम पर इसका नाम तक्षशिला रखा। तक्षशिला प्राचीन काल में शिक्षा के लिए विश्वविख्यात रहा था। यहीं पर तक्षशिला विश्वविद्यालय स्थित था दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण जानकारी है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56, सम्राट अशोक का कौन सा शिलालेख कलिंग पर उनके विजय का उल्लेख करता है? तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे ऑप्शन डी तेरहवें। सम्राट अशोक द्वारा बनवाए गए कुल चौदह शिलालेख प्राप्त हुए, जिनमें से तेरहवां अभिलेख सबसे बड़ा माना जाता है। तेरहवें अभिलेख से सम्राट अशोक द्वारा कलिंग पर उनके विजय का उल्लेख करता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 57 है, अशोक का सिंह चतुर्मुख स्तंभ शीर्ष में एक स्तंभ पर था? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन डी सारनाथ। इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों अशोक का सिंह चतुर्मुख स्तंभ शीर्ष सारनाथ से लिया गया है। इस स्तंभ में चार सिंह पीठ से पीठ सटाए बैठे हैं। इसे ही भारत सरकार ने राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में स्वीकार किया है दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58 है, चंद्रगुप्त मौर्य के इस प्रसिद्ध राजनीतिक सलाहकार को निम्नलिखित सभी नामों से जाना जाता था, इसके अलावा तो आपको बताना है। इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा ऑप्शन डी समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त के अलावा चाणक्य, विष्णुगुप्त, कौटिल्य के नाम से जाना जाता था दोस्तों। तो यहाँ पर सही जवाब बनेगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59 है, अशोक के कौन से शिलालेख में ब्राह्मी लिपि का प्रयोग नहीं किया जाता है, नहीं किया गया है दोस्तों, आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा Shahbaz Garhi, option B right answer हो जाएगा। शहबाजगढ़ी एक गांव व ऐतिहासिक स्थल है जो पाकिस्तान के मर्दान जिले में स्थित है। यह स्थल सम्राट अशोक द्वारा स्थापित शिलालेख के लिए प्रसिद्ध है। इस शिलालेख में खरोष्ठी लिपि का प्रयोग किया गया है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60 है दोस्तों। यहाँ पर निम्नलिखित में से मौर्य कला का सर्वोत्तम प्रतिमान कौन सा है? दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर का चयन करना है। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन ए स्तंभ, इसका सही जवाब है। मौर्य काल का सर्वोत्तम प्रतिमान स्तंभ है दोस्तों। मौर्य कला का विकास भारत में मौर्य साम्राज्य के युग में हुआ। सारनाथ और कुशीनगर जैसे धार्मिक स्थानों के रूप में स्वयं सम्राट अशोक ने इनकी संरचना की है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61 है, निम्नलिखित में से कौन सा अशोक के साम्राज्याधीन नहीं था? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों ऑप्शन डी कामरूप, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। कर्नाटक के मास्की अभिलेख तथा दतिया जिला के गुर्जरा अभिलेख से यह ज्ञात होता है कि अशोक का साम्राज्य कर्नाटक तथा गुर्जरा तक विस्तृत था। अशोक का कश्मीर पर भी अधिकार था। कल्हड़ की राजतरंगिणी के अनुसार उसने यहाँ पर श्रीनगर को बसाया। गुर्जर शासक का उज्जैन क्षेत्र भी अशोक के अधीन रहा। कामरूप असम का पुराना नाम है, यह अशोक के साम्राज्य साम्राज्याधीन नहीं था दोस्तों। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 62 है, बृहद सांची स्तूप किस काल से संबंधित है? आपको सही जवाब का चयन करना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मौर्य काल। बृहद सांची स्तूप का निर्माण सम्राट अशोक ने करवाया था। इसका निर्माण तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में हुआ था। सांची मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के निकट रायसेन जिले में स्थित है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 63 है, योग दर्शन के प्रवर्तक कौन थे? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों ऑप्शन सी महर्षि पतंजलि। योग दर्शन के प्रवर्तक महर्षि पतंजलि थे। इनका जन्म गोनिया में हुआ था दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 64 है। दी गई जानकारी से राजवंश की पहचान करें। पुष्यमित्र ने इस वंश की स्थापना की। उनके प्रभुत्व दक्षिण में नर्मदा नदी पर फैले थे और पाटलिपुत्र, अयोध्या और विदिशा के शहर शामिल थे। उन्होंने दो अश्वमेध बलिदान किए। उन्होंने बैक्ट्रियन राजा डेमेट्रियस को भी हराया। राजवंश का पांचवा राजा भागभद्र था। पतंजलि का गौरव ग्रंथ महाभाष्य इस समय के दौरान लिखा गया था। तो यहाँ पर दोस्तों आपको राइट आंसर का चयन करना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी शुंग राजवंश, इसका सही जवाब बनेगा। मौर्य वंश के अंतिम राजा बृहदत्त को उसके सेनापति पुष्यमित्र ने मारकर शुंग वंश की स्थापना की। मालविकाग्निमित्रम तथा दिव्यावदान के अनुसार पुष्यमित्र का साम्राज्य उत्तर में हिमालय से लेकर बरार विदर्भ तक, पश्चिम में पंजाब से लेकर पूर्व में मगध तक विस्तृत था। शुंग राजवंश के शासनकाल से ही पतंजलि ने महाभाष्य की रचना की है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 65 है। प्राचीन भारत के महान व्याकरणविद पचन-, पतंजलि किसके समकालीन थे? आपको बताना है दोस्तों। तो प्राचीन काल के महान व्याकरणविद पतंजलि किसके समकालीन थे? तो राइट जवाब यहाँ पे बनेगा दोस्तों option C Pushyamitra Shunga. Option C यहाँ पे राइट जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 66 है दोस्तों। कनिष्क प्रथम के शासनकाल के दौरान कौन सा प्रसिद्ध आयुर्वेद विद्वान रहता था? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी चरक। चरक एक महर्षि एवं आयुर्वेद विद्वान के रूप में विख्यात थे। वे कुषाण राज्य के राजवैद्य थे। इन्हें आयुर्वेद के पितामह के रूप में जाना जाता है। इनके द्वारा रचित चरक संहिता एक प्रसिद्ध आयुर्वेद ग्रंथ है। ये कुषाण साम्राज्य के संस्थापक कनिष्क प्रथम के दरबार में रहते थे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 67 है। कुषाण मूलतः कहाँ के निवासी थे? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा कुषाण मूलतः चीन के तुर्किस्तान के निवासी थे। ऑप्शन बी सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है 6, गुप्त एवं गुप्तोत्तर साम्राज्य से संबंधित 68 क्वेश्चन नंबर। निम्नलिखित में से किस शासक के दरबार में बहुत से विद्वानों को नवरत्न के रूप में अलंकृत किया गया था? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट जवाब बनेगा दोस्तों ऑप्शन ए चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में बहुत से विद्वानों को नवरत्न के रूप में अलंकृत किया गया था। नवरत्नों में सम्मिलित विद्वान धन्वंतरी, क्षपणक, अमर सिंह, शंकु। चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट जवाब बनेगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 69 है। हर्षवर्धन के शासनकाल के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी नई राजधानी थी जो थानेश्वर से स्थानांतरित हुई थी? तो यहाँ पर दोस्तों राइट जवाब बनेगा ऑप्शन डी कन्नौज।
हर्षवर्धन प्राचीन उत्तर भारत का एक सम्राट था जिसने 606, ध्यान रखिएगा, 606 ईस्वी से लेकर छह सौ सैंतालीस ईस्वी तक शासन किया। यह पुष्य भूत वंश का था। इन्होंने अपने शासनकाल में अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित किया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 70 है, निम्नलिखित में से किस शासक के दरबारी कवि हरिसेन थे? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी समुद्रगुप्त। हरिसेन समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 71 है, भारतीय इतिहास में धन्वंतरी कौन थे? तो राइट जवाब बनेगा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की सभा को सुशोभित करने वाले प्रसिद्ध चिकित्सक। ऑप्शन बी राइट जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 72 है, विक्रम संवत प्रारंभ हुआ था। तो कब प्रारंभ हुआ था दोस्तों? तो यहाँ पे राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए सत्तावन ईसा पूर्व। विक्रम संवत सत्तावन ईसा पूर्व विक्रमादित्य के समय, शक संवत अठहत्तर ईसा पूर्व दोस्तों कनिष्क के समय में, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 73 है, खगोलविद वराहमिहिर और कवि कालिदास किसके दरबार का हिस्सा थे? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन है विक्रमादित्य, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 74 है, हर्षवर्धन ने 5 इंडीज को अपने नियंत्रण में लिया, इनमें से कौन सा 5 इंडीज था? तो दिए गए ऑप्शंस में से आपको राइट आंसर का चयन करना है। तो राइट आंसर हो जाएगा पंजाब, कन्नौज, बंगाल, बिहार और Orissa. Next question, question number 75, वह स्थल जहां हर्षवर्धन ने बौद्ध महासम्मेलन का आयोजन किया था। तो आपको यहां पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा प्रयाग। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 76 है, कन्नौज से पूर्व हर्षवर्धन कहाँ का शासक था? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों ऑप्शन डी थानेश्वर। हर्षवर्धन अंतिम हिंदू सम्राट था जिसने कश्मीर को छोड़कर समस्त उत्तरी भारत पर राज किया। हर्षवर्धन 606 ईस्वी में थानेश्वर के सिंहासन पर बैठा, बाद में कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 77, गुप्त काल की प्रसिद्ध महिला शासक कौन थी? तो राइट जवाब बनेगा option B Prabhavati Gupta. Next question, question number अगला है राजपूत राजवंश से 78 क्वेश्चन नंबर, 12वीं शताब्दी के आरंभ में दिल्ली पर किसका शासन था? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों यहाँ पर इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए तोमर वंश। 12वीं शताब्दी के आरंभ में दिल्ली पर तोमर वंश का शासन था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 79 है, जयचंद के विश्वासघात के कारण पृथ्वीराज चौहान की पराजय हुई, कालांतर में जयचंद कहाँ और कब मारा गया? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी चंदावर ग्यारह सौ चौरानवे।
इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 80 है, निम्न में से कौन से वंश ने भारत के दक्षिण भाग पर शासन नहीं किया है? तो राइट जवाब देना है आपको दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी राजपूत। राजपूत वंश ने भारत के दक्षिण भाग पर शासन नहीं किया है, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 81 है, पाल वंश से संबंधित। पाल साम्राज्य भारत के किस हिस्से से संबंधित है, आपको बताना है। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी पूर्वी। पाल साम्राज्य का विस्तार भारत के पूर्वी हिस्से में था दोस्तों। पाल साम्राज्य मध्यकालीन भारत का एक महत्वपूर्ण राजवंश था जो कि 750 से 1174 ईस्वी तक चला। इस साम्राज्य की स्थापना गोपाल ने की थी। इस वंश की राजधानी मुंगेर थी, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। पाल वंश का सबसे महान शासक धर्मपाल था, जिसने विक्रमा, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 82 है, पाल वंश का पहला शासक कौन था? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी गोपाल। पाल वंश का संस्थापक गोपाल था। वह एक योग्य और कुशल शासक था। गोपाल ने 750 से 770 ईसा पूर्व तक ईस्वी तक शासन किया और उसने ओदंतपुरी अर्थात वर्तमान बिहार शरीफ में एक मठ का निर्माण करवाया था। तो ऑप्शन सी राइट जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, दक्षिण भारतीय राजवंश चोल चालुक्य पल्लव संगम से संबंधित 83 क्वेश्चन नंबर है यहाँ पे। निम्नलिखित में से कौन सा शिव मंदिर चोल शासकों के संरक्षण में नहीं बनाया गया था? तो यहाँ पर दोस्तों आपको सही जवाब देना है। तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी गोंडेश्वर मंदिर सिन्नार, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नटराज मंदिर चिदम्बरम, पलाई वन्नाथर मंदिर तंजावुर और बृहदेश्वर मंदिर गंगई कोंड चोलपुरम को चोल शासकों के संरक्षण में बनवाया गया था, जबकि गोंडेश्वर मंदिर का निर्माण 12वीं शताब्दी में यादव वंशी राजकुमार राजगोविंद ने करवाया था। यह शिव मंदिर महाराष्ट्र राज्य के नासिक जिले के सिन्नार तालुका गांव में स्थित है। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन बी यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 84 है, महोदयपुरम के चेर साम्राज्य में बोली जाने वाली संभावित भाषा कौन सी थी? आपको बताना है। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन ए मलयालम। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 85 है, सिंचाई के लिए 16 मील लंबी चोल झील का निर्माण इनमें से किस चोल शासक ने करवाया था? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी राजेंद्र प्रथम, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। सिंचाई के लिए 16 मील लंबी चोल मंडलम झील का निर्माण राजेंद्र प्रथम ने किया था। इनकी अन्य उपलब्धियां लंका के अभियान को पूर्ण कर राजा महेंद्र को बंदी बनाया, बनाना, पांड्य व केरल राज्यों से प्रतिनिधि मंडल भेजना और गंगैकोंड पंडित की उपाधि धारण करना था दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 86, कौन सा साहित्य संगम साहित्य के रूप में प्रसिद्ध है? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन ए तमिल साहित्य, इसका सही जवाब है। तमिल भाषा में लिखे गए प्राचीन साहित्य को संगम साहित्य कहा जाता है। सर्वप्रथम इन परिषदों का आयोजन पांड्य राजाओं के राजकीय संरक्षण में किया गया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 87 है, चोल अभिलेखों के अनुसार जैन सभाओं को दान में दिए जाने वाले भूमि को क्या कहा जाता था? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी पल्ली पालिछांदनम, पल्ली छांदम, ऑप्शन सी राइट जवाब बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है, प्राचीन कालीन साहित्य एवं साहित्यकार से संबंधित क्वेश्चन नंबर 88, प्रसिद्ध संस्कृत ग्रंथ लीलावती किस विषय पर लिखा गया है? तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी गणित, इसका सही जवाब हो जाएगा। प्रसिद्ध संस्कृत ग्रंथ लीलावती का विषय गणित और खगोल शास्त्र है। यह एक प्राचीन ग्रंथ है जो भारतीय गणितज्ञ भास्कर द्वितीय द्वारा लिखा गया है, आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 89 है, मालविकाग्निमित्रम पुस्तक किसने लिखी है? तो राइट जवाब हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी कालिदास ने लिखी है दोस्तों। माल, मालविकाग्निमित्रम कालिदास लेखक हैं दोस्तों। दस कुमार चरितम दंडी की है दोस्तों। स्वप्नवासवदत्ता महाकवि भास की है। किरातार्जुनीयम भारव की है दोस्तों। ये महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 90 है, अभिज्ञान शाकुंतलम किताब के लेखक कौन है? महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन सी कालिदास, इसका सही जवाब बनेगा। अष्टाध्यायी किसने लिखा है दोस्तों? पाणिनि ने लिखा है। रामायण वाल्मीकि का है, महाभारत वेदव्यास का है और महाभाष्य पतंजलि का है और अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास, रघुवंशम कालिदास लेखक है इसके। पंचतंत्र विष्णु शर्मा है, कामसूत्र के वत्सायन है और सूर्य सिद्धांत के आर्यभट्ट हैं, बुद्ध चरित अश्वघोष और पृथ्वीराज रासो चंद्रबरदाई हैं और गीत गोविंद जयदेव हैं। तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 91 है, कादम्बरी के लेखक कौन है? तो यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है कादम्बरी के लेखक कौन है। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन डी बाणभट्ट। कादम्बरी संस्कृत साहित्य का महान आख्यायिका है, इसके रचनाकार बाणभट्ट हैं। इन्होंने हर्षचरित की भी रचना की थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 92 है दोस्तों, विशाखदत्त द्वारा लिखित मुद्रा राक्षस कौन सी भाषा में लिखा गया है? महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो यहाँ पर सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी संस्कृत। मुद्रा राक्षस चौथी शताब्दी पूर्व में रचित संस्कृत का ऐतिहासिक नाटक है। इसके रचयिता विशाखदत्त हैं।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 93 है, मेगस्थनीज जिसने भारत के बारे में प्रसिद्ध ग्रंथ इंडिका लिखी वह मूल रूप से किस देश का था? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी ग्रीस। मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में 304 ईसा पूर्व में आया था। उसने जो कुछ भारत में देखा उसका वर्णन उसने इंडिका नामक पुस्तक में किया। मेगस्थनीज यूनान ग्रीस का निवासी था, सेलुकस का राजदूत बनकर आया था। इस बात को भी ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 94 है, प्राचीन कालीन स्थापत्य कला, चित्रकला, संगीत कला से संबंधित 94 प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन डी हम्पी। हम्पी इसका सही जवाब हो जाएगा। विरूपाक्ष मंदिर कर्नाटक राज्य के हम्पी में तुंगभद्रा नदी के किनारे पर स्थित है और इसे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। यह प्राचीन मंदिर भगवान शिव के रूपों में से एक विरूपाक्ष को समर्पित है। यह मंदिर विक्रमादित्य द्वितीय की रानी लोका महादेवी द्वारा बनवाया गया था। मंदिर द्रविड़ स्थापत्य शैली में ईंट और चूने से बना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 95, खजुराहो समूह के प्रसिद्ध स्मारक किस राज्य में है? आपको बताना है। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। खजुराहो समूह के प्रसिद्ध स्मारक मध्य प्रदेश राज्य के छतरपुर जिले में स्थित हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 96 है, यहाँ पे आपको फिल करना है। मंदिर एलोरा महाराष्ट्र में स्थित एक प्राचीन हिंदू मंदिर है जो चट्टानों को काटकर बनाए गए सबसे बड़े मंदिरों में से एक है। तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन डी कैलाश मंदिर। अगला क्वेश्चन और क्वेश्चन नंबर 97 है, मथुरा कला स्कूल कब अपने शिखर पर पहुंचा? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन डी कुषाण काल में। मथुरा कला का जन्म कनिष्क के समय हुआ। मथुरा कला कुषाण मथुरा कला स्कूल कुषाण काल में अपने सर्वोच्च शिखर पर पहुंचा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 98 है दोस्तों, भारत में नौ नवपाषाण काल गुफा चित्रकारी कहाँ मिलती है? तो सही जवाब बनेगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन डी भीमबेटका, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है और अंतिम क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 99, प्राग ऐतिहासिक काल की चित्रकारी वा, चित्रकारी वाली प्रसिद्ध पंचमुखी गुफाएं निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित हैं? तो यहाँ पर सही जवाब बनेगा ऑप्शन सी सोनभद्र। प्रागैतिहासिक काल की चित्रकारी वाली प्रसिद्ध पंचमुखी गुफाएं महमूद गजनवी मोहम्मद गौरी से संबंधित क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है। मोहम्मद गौरी किस वर्ष पृथ्वीराज तृतीय से पराजित हुआ था? आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी ग्यारह सौ इक्यानवे, इसका सही जवाब बनेगा। पृथ्वीराज चौहान तृतीय ने ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में तराइन के प्रथम युद्ध में मुस्लिम शासक शिहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी को पराजित किया। तराइन के दूसरे युद्ध ग्यारह सौ बानवे, तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे में हुआ था दोस्तों, इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। वह मोहम्मद गौरी से पराजित हुआ और भारत में तुर्की राज्य की स्थापना हुई। तो ऑप्शन बी सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड है यहाँ पे दोस्तों, पहली बार भारत पर आक्रमण करने वाला मुस्लिम कौन था, आपको बताना है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट जवाब बनेगा option C Muhammad bin Qasim. Most important प्रश्न है। भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी मोहम्मद बिन कासिम था। सात सौ ग्यारह, सात सौ ग्यारह ईस्वी में ओबैदुल्लाह और बुदैल ने के नेतृत्व में सिंध के क्षेत्र पर अरबों का पहला असफल आक्रमण हुआ। अरबों ने 1722 ईस्वी में 17 वर्षीय मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में दाहिर को परास्त कर सिंध पर विजय पाई। भारत पर अरब आक्रमण के साक्ष्य चचनामा और मीर मोहम्मद मासूम की पुस्तक तारीख सिंध या मासूम सिंध से प्राप्त होती है। तो ये आपको अतिरिक्त जानकारी मिल जाती है, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, नालंदा प्राचीन शिक्षण एवं मठ का एक केंद्र कब नष्ट हो गया? तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस क्वेश्चन का सही जवाब देना है। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी 1200 ईस्वी में। नालंदा विश्वविद्यालय बिहार मगध में स्थित महत्वपूर्ण बौद्ध शिक्षा का केंद्र था। नालंदा प्राचीन शिक्षण और मठ का एक केंद्र 1200 ईस्वी में नष्ट हुआ। इसको ग्यारह सौ सत्तानवे ईस्वी में ऐबक के एक सेनापति बख्तियार खिलजी ने नष्ट कर दिया था। तो आप लोग इस बात को भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर है दोस्तों, दिल्ली सल्तनत गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद एवं लोदी वंश से संबंधित। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखेंगे फोर्थ है दोस्तों, दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित राजवंशों में से किसने सबसे कम अवधि तक शासन किया? तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट जवाब बनेगा ऑप्शन ए खिलजी। इसका सही जवाब हो जाएगा। दिल्ली सल्तनत के राजवंशों में से सबसे कम अवधि तक खिलजी राजवंश ने शासन किया। खिलजी वंश ने दिल्ली की सत्ता पर 1290 से 1320 ईस्वी तक शासन किया दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित में से दिल्ली का पहला सुल्तान कौन था? आपको बताना है। तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट जवाब बनेगा option B Qutubuddin Aibak. Option B सही जवाब है। दिल्ली का पहला सुल्तान मोहम्मद सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक था। मोहम्मद गौरी का गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 ईस्वी में गुलाम वंश की नींव रखी। ऐबक का साम्राज्य पूरे उत्तर भारत में फैला था। इसने लाहौर को अपनी राजधानी बनाया और कुतुब मीनार की नींव डाली। तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स है दोस्तों, कुतुबुद्दीन ऐबक किस राजवंश का संस्थापक था? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी गुलाम वंश का संस्थापक था दोस्तों। गुलाम वंश का की स्थापना 1206 ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, लौह और रक्त की नीति किसने अपनाई? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो यहाँ पर राइट जवाब बनेगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन है बलबन ने। इसका सही जवाब बनेगा। लौह और रक्त की नीति अर्थात कठोर नीति गुलाम वंशी शासक बलबन ने अपनाई थी दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट है, किसके शासनकाल में इब्न बतूता भारत आया था दोस्तों? आपको बताना है। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी मोहम्मद बिन तुगलक। इसका सही जवाब बनेगा। इब्न बतूता 1333 ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक के काल में भारत आया था दोस्तों। वह मोरक्को अफ्रीका का निवासी था और इसका मूल नाम शेख फतेह अबू अब्दुल्ला था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत पर तैमूर ने किस वर्ष आक्रमण किया था दोस्तों? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन डी तेरह सौ अट्ठानवे। तुगलक वंश के अंतिम शासक नसीरुद्दीन महमूद तेरह सौ चौरानवे से चौदह सौ बारह ईस्वी के शासनकाल में तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में समरकंद के शासक तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया था। इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है दोस्तों, किस शासक ने भारत में तुगलक वंश की नींव रखी थी? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी गयासुद्दीन तुगलक, इसका सही जवाब बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन है दोस्तों, दिल्ली में अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल की अवधि क्या थी? तो राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी तक, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, खिज्र खां निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित था? तो सही जवाब बनेगा यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन सी सैयद वंश से। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारत में सिकंदर लोदी का शासनकाल कब से कब तक था दोस्तों? तो यहाँ पर राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी चौदह सौ नवासी से पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी तक, ऑप्शन सी सही जवाब है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है, विजयनगर साम्राज्य से संबंधित क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, विजयनगर की प्रचलित परंपराओं के अनुसार राय विजयनगर के शासकों को कहा जाता था, क्या कहा जाता था दोस्तों? तो यहाँ पर सही जवाब बनेगा ऑप्शन डी नरपति, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, तुलुव राजवंश की स्थापना किसने की? तो राइट जवाब हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन डी वीर नरसिंह ने। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, किस प्राचीन साम्राज्य में महिलाएं कुश्ती में भाग लेती थीं? तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही जवाब देना है, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी विजयनगर साम्राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है दोस्तों, विजयनगर राज्य किस नदी के किनारे स्थित था? आपको बताना है। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी तुंगभद्रा, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। विजयनगर राज्य तुंगभद्रा नदी के उत्तर, उत्तरी तट पर स्थित है। इसकी स्थापना वर्ष तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एटीन है, विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? तो राइट जवाब बताना है दोस्तों। तो सही जवाब यहाँ पे बनेगा विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में की थी। तो यहाँ पर जो ऑप्शंस दिए गए हैं कोई भी ऑप्शन सटीक आंसर नहीं है दोस्तों, तो आप लोग ध्यान रखिएगा हरिहर एवं बुक्का इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है सिख धर्म भक्ति आंदोलन से संबंधित क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, मध्ययुगीन भारत में भक्ति आंदोलन के प्रमुख अगुवाकारों में से एक कौन था? तो राइट आंसर बनेगा option A Shankaracharya. Next question, question number twenty है दोस्तों, यहाँ पर गुरु ग्रंथ साहिब के संकलन को प्रमाणित किया गया है। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी गुरु गोविंद सिंह ने। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, किस गुरु की जयंती गुरु पर्व त्योहार के रूप में मनाई जाती है?
तो यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी है, गुरु नानक देव, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 है, वर्ष यहाँ पे आपको फिल करना है। में गुरु गोविंद सिंह ने वैसाखी दिवस को आनंदपुर साहिब में सिखों की सामान्य बैठक बुलाई थी तथा खालसा की नींव रखी थी। तो राइट जवाब यहाँ पे बताना है। तो राइट जवाब यहाँ पे बनेगा दोस्तों, गुरु गोविंद सिंह ध-, सिख धर्म के दसवें तथा अंतिम गुरु थे। इन्होंने 1699 ईस्वी में खालसा पंथ की स्थापना की, जो सैनिक संतों का विशिष्ट समूह था। तो यहाँ पर दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से कोई भी ऑप्शन सटीक नहीं है, आप लोग ध्यान रखिएगा। तो 1699 यहाँ पे सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 है, दसवें या आखिरी सिख गुरु कौन था? आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी गुरु गोबिंद सिंह। सिख धर्म में 10 गुरु हुए जिनके नाम गुरु नानक देव है, पहला अंगद, दूसरा है अमरदास, रामदास, अर्जुन देव, हरगोबिंद सिंह, हर राय और हरकिशन, तेग बहादुर, गुरु गोबिंद सिंह। और सिख धर्म के आखिरी गुरु गुरु गोबिंद सिंह थे दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 है, लंगर की परंपरा किसने आरंभ की? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन ए गुरु नानक, इसका सही जवाब बनेगा। सिख, सिख पंथ की स्थापना गुरु नानक ने की थी। वे सिखों के पहले गुरु थे। उन्होंने सिख के प्रचार के लिए संगतों की स्थापना तथा लंगर परंपरा की, को शुरू किया। दूसरे गुरु लहना गुरु अंगद ने नानक द्वारा स्थापित लंगर व्यवस्था को स्थायी बनाया। क्वेश्चन नंबर 25 है दोस्तों, किस सिख गुरु ने आदि ग्रंथ संकलित किया है? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट जवाब हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी गुरु अर्जुन देव, इसका सही जवाब बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 है दोस्तों, किस मुगल शासक के आदेश पर सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव जी को मार दिया गया था? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी जहांगीर, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 है, भक्ति आंदोलन को उत्तर भारत में लाने का श्रेय इनमें से किसको जाता है? तो राइट जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा रामानंद। भक्ति आंदोलन का प्रारंभ 800 ईस्वी से 1700 ईस्वी के बीच दक्षिण भारत में अलवारों एवं नयनारों से हुआ। भक्ति आंदोलन के नेता रामानंद इसे उत्तर भारत लाए। उन्होंने लोगों को यह सिखाया कि भगवान राम के प्रति प्रेम और समर्पण रखने तथा इनके नाम के उच्चारण से मुक्ति पाई जा सकती है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 है, इनमें से कौन सा विकल्प सही ढंग से मेल नहीं खाता है? आपको बताना है। तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी 1506 गुरु नानक का जन्म। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट जवाब बनेगा। गुरु नानक देव का जन्म 1469 ईस्वी में पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के गांव तलवंडी वर्तमान में ननकाना साहब में हुआ था। तो ऑप्शन बी सही नहीं है दोस्तों, तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 है, बीजक पुस्तक के लेखक कौन है? तो यहाँ पर राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी कबीरदास। कबीरदास इसका सही जवाब बनेगा। सूरदास, सूरसागर, सूरसारावली साहित्य लहरी इनकी रचना है। विद्यापति की अगर हम बात करें तो कीर्तिलता, कीर्ति पताका, पुरुष परीक्षा इनकी रचना है। और रविदास। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है मुगल काल से संबंधित क्वेश्चन नंबर थर्टी है। संगमरमर पर पियत्रा ड्यूरा, पित्रा दुरा या रंगीन पत्थर की जड़ाई का काम किसके समय में बहुत लोकप्रिय हुआ? दोस्तों आपको बताना है, यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी शाहजहां। शाहजहां के समय में बहुत लोकप्रिय हुआ था। ऑप्शन बी सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, जजिया फिर से लगाने वाले मुगल शासक का नाम लिखिए। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी औरंगजेब, इसका सही जवाब हो जाएगा। भारतीय इतिहास में जजिया एक प्रकार का धार्मिक कर था। इसे मुस्लिम राज्य में रहने वाली गैर मुस्लिम जनता से वसूला जाता था। भारत में जजिया कर लगाने का प्रथम साक्ष्य मोहम्मद बिन कासिम के आक्रमण के बाद देखने को मिलता है। सर्वप्रथम उसने ही भारत के सिंध प्रांत के देवल में जजिया कर लगाया था। जजिया कर को समाप्त करने वाला पहला मुगल शासक अकबर था। दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा, औरंगजेब ने फिर से जजिया कर को लागू किया था। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर बनेगा औरंगजेब। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, जब ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई तब भारत पर निम्नलिखित में से किसका शासन था? तो राइट जवाब बनेगा यहाँ पे ऑप्शन सी मुगल सम्राट। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में हुई थी। दोस्तों इस समय मुगल बादशाह अकबर का पंद्रह सौ छप्पन, पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच का शासन था। इकतीस दिसंबर सोलह सौ को व्यापारियों के एक समूह जिसने खुद को ईस्ट इंडिया कंपनी में शामिल किया था को ईस्ट इंडिया के साथ व्यापार पर एकाधिकार दिए गए थे दोस्तों। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा मुगल सम्राट। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, अकबर की सफल भू राजस्व प्रणाली का श्रेय उनके निम्नलिखित में से किस श्रेष्ठ दरबारी को दिया जाता है? तो राइट जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा राजा टोडरमल, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, निम्नलिखित में से किस लड़ाई में मुख्य विरोधियों को सही ढंग से नहीं बताया गया है? तो आपको इस क्वेश्चन का सही आंसर का चयन करना है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पानीपत की दूसरी लड़ाई, टीपू सुल्तान और मराठा। ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब बनेगा। पानीपत की पहली लड़ाई 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुई थी दोस्तों, और इस युद्ध में बाबर की विजय हुई, इब्राहिम लोदी मारा गया एवं नए मुगल साम्राज्य की नींव पड़ी। पानीपत की दूसरी लड़ाई की यदि हम बात करें तो पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन, पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन यहाँ पे ईस्वी में हुई थी दोस्तों।
अकबर और हेमू के बीच, और इस युद्ध में अकबर की विजय हुई और हेमू की पराजय। इसी प्रकार हल्दी घाटी की युद्ध की यदि हम बात करें तो 18 जून, नोट कीजिएगा, महत्वपूर्ण जानकारी है, 18 जून 1576, आप लोग ध्यान रखिएगा, ईस्वी को महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हुआ और जिसमें अकबर विजयी हुआ। तो यहाँ पर राइट आंसर जो है ऑप्शन बी हो जाएगा, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35 है, पानीपत की पहली लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी? तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी 1526 में। पानीपत की पहली लड़ाई मुगल वंश के संस्थापक बाबर और लोदी वंश के शासक इब्राहिम लोदी के मध्य 21 अप्रैल 1526 ईस्वी में हुई थी। इब्राहिम लोदी इस लड़ाई में पराजित हुआ और मारा गया। बाबर ने मुगल वंश की नींव भारत में रखी थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36 है, 1556 ईस्वी में पानीपत का द्वितीय युद्ध किनके मध्य लड़ा गया था? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी अकबर और हेमू के बीच। पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 ईस्वी बाबर एवं इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था और पानीपत का द्वितीय युद्ध 5 नवंबर 1556 ईस्वी अकबर एवं हेमू के मध्य और पानीपत का तृतीय युद्ध की यदि हम बात करें तो 14 जनवरी 1761, जनवरी 1761 ईस्वी में मराठों और अहमद शाह अब्दाली के मध्य हुआ था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 37 है दोस्तों, शेरशाह सूरी का वास्तविक नाम क्या है? आपको बताना है। दोस्तों यदि आपको क्लास पसंद आ रही तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते रहिए दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताना है, तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी फरीद, इसका सही जवाब हो जाएगा। शेरशाह सूरी का वास्तविक नाम फरीद था दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 38 है, निम्न में से किस शासक की मृत्यु उसके पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हुई थी? तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन डी हुमायूं। भारत में मुगल वंश के संस्थापक बाबर का पुत्र नसीरुद्दीन हुमायूं 1530 ईस्वी में गद्दी पर बैठा। गद्दी पर बैठने से पूर्व हुमायूं बदख्शां का सूबेदार था। वर्ष पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में चौसा का युद्ध हुमायूं एवं शेर खां के बीच हुआ, जिसमें हुमायूं पराजित हुआ। तो इस युद्ध के बाद शेर खां ने शेरशाह की पदवी ग्रहण की। इसके बाद बिलग्राम कन्नौज के युद्ध में 1540 ईस्वी में हुमायूं एक बार फिर शेर शाह से पराजित हुआ और वह सिंध होते हुए ईरान चला गया, जहां पर 15 वर्षों तक निर्वासित जीवन व्यतीत किया। 1555 ईस्वी में हुमायूं ने पंजाब में सूर शासक सिकंदर शाह को पराजित कर पुनः दिल्ली की गद्दी पर बैठा। वर्ष 1556 ईस्वी में हुमायूं की मृत्यु उसके दीन पनाह भवन में स्थित पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हो गई। तो ऑप्शन डी यहाँ पे सही जवाब बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39, किस वर्ष बाबर ने सुल्तान इब्राहिम लोदी को पानीपत की लड़ाई में पराजित किया था? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी 1556 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 40 है दोस्तों यहाँ पर, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट द्वारा आगरा किले का निर्माण किया गया था? तो सही जवाब बनेगा ऑप्शन बी अकबर।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 41 है दोस्तों, मुगल शासक के दौरान एक कोतवाल की सही भूमिका क्या थी? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन डी, कानून और व्यवस्था बनाए रखना। मुगल शासक के दौरान कोतवाल की भूमिका सूबे की राजधानी तथा बड़े-बड़े नगरों में कानून एवं व्यवस्था की देखभाल करना था, इसे नगर प्रधान भी कहा जाता था। तो ऑप्शन डी सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42 है, बिहार राज्य के सासाराम शहर में निम्नलिखित किस प्राचीन सम्राट का मकबरा स्थित है? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी शेरशाह सूरी, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 43 है, मुगल वंश के पहले सम्राट बाबर ने अपनी देसी भाषा चगताई तुर्की में अपनी आत्मकथा लिखी, इस पुस्तक का नाम क्या है? तो राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी बाबरनामा, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 44 है दोस्तों, भारत में जहांगीर का शासनकाल क्या था? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा 1605 ईस्वी से 1627 ईस्वी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45 है, वह कौन सा स्थान है जहां अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर की मृत्यु हुई थी? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रंगून, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46 है, पहला कठपुतली मुगल सम्राट कौन था? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा option A Jahandar Shah, option A सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47, विश्व प्रसिद्ध मोर सिंहासन का निर्माण और उसकी लाल किले में स्थापना निम्न में से किस मुगल शासक ने की थी? तो राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए शाहजहां, इसका सही जवाब बनेगा। विश्व प्रसिद्ध मयूर सिंहासन का निर्माण शाहजहां ने करवाया था दोस्तों। पहले यह आगरा के किले में था, बाद में इसे दिल्ली के लाल किले में स्थापित किया गया था, जिसे यहाँ से लूटकर नादिर शाह अपने देश ईरान ले गया था। शाहजहां के शासनकाल को मुगल स्थापत्य कला का स्वर्ण काल कहा जाता है। महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पे आप लोग ध्यान रखिएगा। शाहजहां के द्वारा बनाई गई प्रमुख इमारतों में दिल्ली का लाल किला है, दीवाने आम है, दीवाने खास दिल्ली की जामा मस्जिद, आगरा की मोती मस्जिद व ताजमहल है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48, अकबर के दरबार में प्रसिद्ध कवि थे, तो इनमें से आपको बताना है। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी रहीम खान, अकबर के दरबार के प्रसिद्ध कवि थे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49 है दोस्तों, अकबर के नवरत्न के बारे में इनमें से कौन सा सही ढंग से मेल नहीं खाता है, आपको बताना है। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन बी राजा मानसिंह, वह अकबर के वित्त मंत्री थे, ऑप्शन बी सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 50 है, औरंगजेब किसका पुत्र था, आपको बताना है। तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन डी शाहजहां का। औरंगजेब का जन्म 1618 ईस्वी में उज्जैन के निकट दोहद नामक स्थान पर मुमताज के गर्भ से हुआ था। इसके पिता का नाम शाहजहां था और इसने सोलह सौ से 1707 ईस्वी तक मुगल साम्राज्य पर शासन किया और इसने और इसके शासनकाल में मुगल साम्राज्य अपने विस्तार के चरमोत्कर्ष पर था। तो इस बात को भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 51 है, पानीपत का द्वितीय युद्ध किनके बीच लड़ा गया था? तो राइट आंसर यहाँ पे देना है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अकबर और हेमू के बीच। क्वेश्चन नंबर 52 है दोस्तों, इनमें से कौन सा मुगल बादशाह शराब को छूता तक नहीं था? आपको बताना है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी औरंगजेब, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 53 है दोस्तों, किस मुगल बादशाह ने इलाहाबाद को अपनी राजधानी बनाया? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शाह आलम, इसका सही जवाब हो जाएगा। शाह आलम द्वितीय के बाद अली गौहर शाह आलम द्वितीय की उपाधि धारण कर मुगल शासक की गद्दी पर बैठा। शाह आलम द्वितीय ने बंगाल के शासक मीर कासिम तथा अवध के नवाब शुजाउद्दौला के साथ मिलकर अंग्रेजों के विरुद्ध बक्सर के युद्ध 22 अक्टूबर 1764 में भारत भाग लिया। बक्सर के युद्ध में ऐतिहासिक पराजय के बाद अंग्रेजों ने शाह आलम के साथ इलाहाबाद की संधि 12 अगस्त 1765 ईस्वी में की, जिसके द्वारा शाह आलम को इलाहाबाद तथा कड़ा का क्षेत्र मिला और शाह आलम ने इलाहाबाद को अपनी राजधानी बनाया। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा शाह आलम। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 54 है, प्रारंभ में अकबर का संरक्षक कौन था? आपको बताना है। तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बैरम खां, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 55 है, हुमायूं की दुर्घटना से आकस्मिक मृत्यु के उपरांत उनके बेटे अकबर को कहाँ मुगल सिंहासन पर बैठाया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कालानौर, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 56, निम्नलिखित किन सम्राटों के शासनकाल में भारत का पहला मुद्रा रुपया मुद्रित हुआ? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी के शासनकाल में भारत की मुद्रा रुपया प्रथम बार जारी किया गया था, जो आज के रुपए का अग्रदूत है। शेरशाह ने चांदी के रुपए रुपया नामक सिक्का जारी किया और इसका वजन 180 ग्रेन था तथा ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण भी शेरशाह सूरी के शासनकाल में किया गया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 57 है, थॉमस रो मुगल सम्राट जहांगीर से किस किले में मिला था? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, तो राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी अजमेर। 1615 में जहांगीर अजमेर के किले में सर थॉमस रो से तथा 1608 में कैप्टन हॉकिंस से राज दरबार में मिला था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58 है, इनमें से किसने भूमि मापांकन की व्यवस्था प्रारंभ की? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शेरशाह। शेरशाह सूर वंश का संस्थापक था तथा इसने सबसे पहले भूमि मापांकन के लिए सिकंदरी गज का प्रयोग किया, जो 32 अंक का होता था तथा सन की डंडी का भी प्रयोग किया था। तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 59 है, इनमें से किसने अकबर की धार्मिक नीति की आलोचना की है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बदायूनी। अकबर की धार्मिक नीति की आलोचना अब्दुल कादिर बदायूनी ने की है। अकबरनामा की रचना अबुल फजल ने की। वह दीन इलाही धर्म का मुख्य पुरोहित था। बदायून, बदायूनी ने मुक्त खब उत तवारीख की रचना की है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 60 है, इनमें से कौन सा मुगल सम्राट अनपढ़ था आपको बताना है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा अकबर, इसका सही जवाब बनेगा। मुगल सम्राट अकबर अनपढ़ था दोस्तों, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61 है, मुगल काल में पुलिस बल के मुखिया को क्या कहा जाता था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कोतवाल। मुगल काल में पुलिस बल के मुखिया को कोतवाल कहा जाता था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 62 है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस मुगल शासक के अंतो अंततोगत्वा मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप सिंह के पुत्र राणा अमर सिंह से एक समझौता किया? तो राइट जवाब बनेगा ऑप्शन सी जहांगीर ने। Next question, question number 63 है, जलालुद्दीन मोहम्मद किस नाम से प्रसिद्ध हैं? तो राइट जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा अकबर के नाम से प्रसिद्ध हैं। जलालुद्दीन मोहम्मद मुगल सम्राट अकबर का नाम है, आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 64 है, मध्यकालीन स्थापत्य एवं चित्रकला से संबंधित 64 क्वेश्चन, दिल्ली का प्रसिद्ध जामा मस्जिद किसके द्वारा बनाई गई थी? तो यहाँ पर दोस्तों आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो सही विकल्प यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा शाहजहां। दिल्ली के प्रसिद्ध जामा मस्जिद का निर्माण सन पंद्रह सौ छप्पन, पंद्रह सौ छप्पन में शाहजहां द्वारा करवाया गया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 65 है, अकबर द्वारा बनवाया गया प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्मारक बुलंद दरवाजा उत्तर प्रदेश के किस जिले में स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी आगरा। अकबर द्वारा बनवाया गया प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्मारक बुलंद दरवाजा उत्तर प्रदेश के आगरा जिले के फतेहपुर सीकरी में स्थित है दोस्तों। और इस प्रसिद्ध स्मारक का निर्माण 1602 ईस्वी में अकबर ने अपनी गुजरात विजय की स्मृति में करवाया था। यह हिंदू और फारसी स्थापत्य कला का अद्भुत उदाहरण होने के साथ साथ दुनिया का सबसे बड़ा प्रवेश द्वार भी है। तो इस बात को भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 66 है, ताजमहल के सुलेखक, सुलेखक कैलीग्राफर, यहाँ पे आपको फिल करना है, ने 1648 ईस्वी में इसकी रचना की और पूरा किया। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा अमानत खान सिराजी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 67 है दोस्तों, यहाँ पर दिल्ली का प्रसिद्ध लौह स्तंभ जो सदियों से बिना जंग लगे खड़ा है वह निम्नलिखित में से किस ऐतिहासिक परिसर में स्थित है? तो राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी कुतुब मीनार परिसर। भारत की राजधानी दिल्ली में स्थित लौह स्तंभ कुतुब मीनार के परिसर में सोलह सोलह सौ वर्षों से बिना जंग लगे खुले आसमान के नीचे खड़ा है। इसकी ऊंचाई सात दशमलव दो एक मीटर है। इसका निर्माण चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने किया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 68 है, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा बनाया गया प्रसिद्ध अलाई दरवाजा कहाँ पर स्थित है? तो राइट जवाब होगा ऑप्शन बी नई दिल्ली, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 69 है, प्रसिद्ध चित्रकार मीर सैयद अली चित्रकारी हेतु किस मुगल शासक के सहयोगी थे? तो राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी हुमायूं, इसका सही जवाब बनेगा। मीर सैयद अली फारस का एक प्रसिद्ध चित्रकार था। जब हुमायूं निर्वासन का जीवन व्यतीत कर रहा था तब उसकी मुलाकात वहां के दो प्रसिद्ध चित्रकार मीर सैयद अली, ख्वाजा ख्वाजा अब्दुस मसद से हुई। हुमायूं इन दोनों से प्रभावित होकर इनको अपना सहयोगी बना लिया था, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है सेवेंटी है, बुलंद दरवाज़ा किसके द्वारा बनवाया गया था? तो राइट जवाब बनेगा यहाँ पे ऑप्शन बी अकबर, इसका सही जवाब हो जाएगा। बुलंद दरवाजे का निर्माण सोलह सौ दो ईस्वी में अकबर ने करवाया था दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन है, पांच महल किसमें स्थित है? तो राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी फतेहपुर सीकरी। पंचमहल फतेहपुर सीकरी में स्थित है दोस्तों। यह एक पांच मंजिला इमारत है जो बौद्ध विहार शैली में बनाया गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है। तो राइट जवाब हो जाएगा हुमायूं का मकबरा इलाहाबाद, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट जवाब हो जाएगा। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में अवस्थित है दोस्तों, ना कि इलाहाबाद में। ऑप्शन डी सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री है, दिल्ली में कुतुब मीनार दुनिया का सबसे ऊंचा ईंट का बना मीनार है। इनमें से कौन से राजा ने इसके निर्माण में योगदान नहीं दिया है? तो राइट जवाब आपको देना है दोस्तों यहाँ पर। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अलाउद्दीन खिलजी, इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर है, मध्यकालीन साहित्य एवं संगीत से संबंधित क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर। अमीर खुसरो जिन्हें कव्वाली का पिता एवं भारत का तोता भी कहा जाता है, किसके दरबार में दरबारी कवि थे? तो आपको बताना है दोस्तों यहाँ पर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D Alauddin Khilji. Next question, question number seventy five है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन दिल्ली सल्तनत के इतिहास का लेखक नहीं था? तो राइट जवाब बनेगा यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन ए अब्बास खां सरवानी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स है, आईने अकबरी किसने लिखा? तो राइट जवाब हो जाएगा अबुल फजल ने आईने अकबरी लिखा है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन है, गोस्वामी तुलसीदास द्वारा लिखे गए रामचरितमानस का सबसे लंबा कांड कौन सा है? इनमें से आपको बताना है। तो राइट जवाब हो जाएगा बालकांड, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट है दोस्तों यहाँ पर, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन सी हुमायूं नामा हुमायूं, ऑप्शन सी सही सुमेलित है। बाबरनामा बाबर ने लिखा है दोस्तों, शाहजहां नामा मोहम्मद ताहिर ने लिखा है और तुजुके जहांगीरी जहांगीर ने लिखा है दोस्तों। और हुमायूं नामा गुलबदन बेगम का है दोस्तों, ऑप्शन सी में जो दिया गया है हुमायूं नामा गुलबदन बेगम, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन है, हुमायूं नामा के लेखक कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी गुलबदन बेगम हुमायूं नामा के लेखक हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट्टी है क्वेश्चन, अकबरनामा के प्रसिद्ध लेखक कौन थे? तो राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी अबुल फजल, अकबरनामा अबुल फजल ने लिखी है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट्टी वन है, तारीख फिरोज शाही के लेखक कौन है दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जियाउद्दीन बर्नी, तारीख फिरोज शाही के लेखक हैं दोस्तों, ऑप्शन ए सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट्टी टू है, अकबर ने अपने दरबारी संगीतज्ञ के रूप में किसे नियुक्त किया था? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों ऑप्शन बी मियां तानसेन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 83 है दोस्तों, अमीर खुसरो का जन्म स्थान है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी कासगंज। अगला क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 84, किस संत को रामायण के रचयिता वाल्मीकि का अवतार माना जाता है? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गोस्वामी तुलसीदास। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।